अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज हम इंशाल्लाह Cheesy Chicken बनाना सीखेंगे। ये रेसिपी बहुत डिलीशियस है, इसे आप घर पर बना सकते हैं और दावतों में भी बना सकते हैं। इसे लगने वाली सारी चीज़ें घर पर ही मौजूद होती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। यहाँ पर हमने दो Chicken Thighs लिए हैं। इन थाइस को इस तरह से हमने कट मारा है, या तो आप चाहें शॉप से ही इस तरह से कट्स मार के मंगवा सकते हैं। इसे आप धो लीजिए और धोने के बाद आप इसमें वन फोर्थ टी स्पून यानी पाव टी स्पून हल्दी पाउडर डालिए। नमक आप टेस्ट के हिसाब से डालिए। यहाँ हमने पाव टी स्पून यानी वन फोर्थ टी स्पून नमक डाला है। एक टेबल स्पून अदरक लहसुन पेस्ट ऐड कीजिए और पाव टीस्पून आप इसमें धनिया पाउडर डालिए। ये सिंपल प्लेन वाला धनिया पाउडर है जो वन फोर्थ टी स्पून हमने डाला। और वन फोर्थ टी स्पून यानी पाव टीस्पून ज़ीरा पाउडर डालिए और हाफ़ टी स्पून यानी आधा टीस्पून हमने इसमें चाट मसाला डाला और half teaspoon Kashmiri red chilli powder यानी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हम इसमें ऐड कर रहे हैं। हाफ़ टी स्पून यानी आधा टीस्पून हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर डालना है और वन फोर्थ टी स्पून यानी पाव टीस्पून हमने Chilli Flakes ऐड किए और वन फोर्थ टी स्पून हमने इसमें Garam Masala पाउडर डाल दिया। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और मिक्स कर कर चिकन पर लगा दीजिए। चिकन के जो कट्स हैं उसमें भी आप मसाले अच्छी तरह से डालिए ताकि चिकन का जो गोश्त है वो अंदर तक मज़ेदार बने। अब इसमें आधा कप दही डाल दीजिए। दही गाढ़ा होना चाहिए। इसे अच्छी तरह से चिकन पर लगा दीजिए। हम इस चिकन को जितनी देर ज़्यादा मैरिनेट करेंगे यानी जितनी देर ज़्यादा मसाले लगा कर रखेंगे उतना ही ये ज़्यादा टेस्टी बनेगा। आप इसे दो घंटे रख सकते हैं, आठ घंटे भी रख सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमने ये एक नारियल लिया है। नारियल के मैंने इस तरह से टुकड़े किए हैं। ये कच्चा नारियल है, इसके हमने कट करके इस तरह टुकड़े किए हैं। इसे आप मिक्सर के जार में डालिए, थोड़ा पानी डालकर इसे बिल्कुल बारीक पीस लीजिए। देखिए हमने इसे बिल्कुल बारीक पीस लिया। अब इसे आप छन्नी में से या कपड़े में से इस तरह से इसका जूस दबा दबा कर निकाल लीजिए। तो ये हमारे पास कोकोनट मिल्क या नारियल का दूध तैयार हो जाएगा। तो हमने एक नारियल का दूध निकाल लिया यानी बना लिया है। अब हम एक नॉन स्टिक पैन को गैस पर रखेंगे, गैस ऑन करेंगे, फिर उस पर हम थोड़ा सा Oil डाल देंगे। देखिए ये चिकन मैरिनेट हो गया है। हमने इसे दो घंटे रखा था। दो घंटे बाद आप इसका थोड़ा सा ऊपर का जो मसाला है वो निकाल दीजिए ताकि तेल में जले नहीं वो। उसके बाद आप इस चिकन को इस नॉन नॉन स्टिक पैन पर डाल दीजिए और हाई फ्लेम पर दोनों साइड से इसे पका लीजिए।
दोनों साइड से हमें इसे पका लेना है, हमें इसे सील करना है और साथ ही हम इस पर थोड़े से ये ब्राउन इस तरह से दाग लगाएंगे ताकि ये टेस्ट में भी अच्छा बने और दिखाई भी अच्छा दे। ठीक है, तो हमने देखिए इस तरह से ब्राउन दाग लगे तक इसे पकाना है। तो इसी तरह से हमने ये दोनों चिकन को फ्राई कर लिया है। बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस हमने इसे हाई फ्लेम पर पाँच से सात मिनट पकाया है। अब इसमें जलता हुआ कोयला रखिए, ऊपर ऑयल डालकर धुआं निकलते ही आप इस पर ढाँक दीजिए। पाँच से दस मिनट इसी तरह रहने दीजिए। धुआं जब ख़त्म हो जाएगा तब आप ढक्कन खोल दीजिए, यानी हमने इसे स्मोक कर लिया। देखिए ये बचा हुआ मैरिनेड है, यानी बचा हुआ जो मसाला था चिकन का वो है, उसमें हमने आधा कप पानी डाल देना है ताकि हम ये ग्रेवी में यूज़ कर पाएँ। अब एक पैन लीजिए, आप इसमें पाव कप यानी वन फोर्थ कप तेल गरम कीजिए और एक टेबलस्पून इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दीजिए। गार्लिक हमने इसमें ऐड किया। फिर उसके बाद तीन बिल्कुल बारीक कटी हुई प्याज इसमें ऐड कीजिए। आप चाहें तो चॉपर से भी इस तरह बिल्कुल बारीक कर सकते हैं। उसके बाद आप इन दोनों को अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए। अच्छी तरह से फ्राई हो गई। फिर उसके बाद हमने दो से तीन बिल्कुल बारीक कटी हुई हरी मिर्चें इसमें डाल दी और इसे फ्राई कीजिए। हरी मिर्च थोड़ा फ्राई होने के बाद आप इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए। वन फोर टी स्पून हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और वन टीस्पून यानी एक टीस्पून हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। आधा टीस्पून हमने इसमें ज़ीरा पाउडर ऐड किया। सारी चीज़ों को थोड़ा सा धीमी आंच पर फ्राई कीजिए वरना मसाले जल जाते हैं। अब देखिए जो बचा हुआ मैरिनेट था वो मैरिनेट हमने इसमें ऐड कर दिया और अब हाई फ्लेम पर सभी चीज़ों को अच्छी तरह से भून लीजिए। देखिए हम एक टेबलस्पून सूखी मेथी या फिर कसूरी मेथी को अपने हाथों से क्रश करके इसमें ऐड करेंगे। आप चाहें तो पहले कसूरी मेथी को थोड़ा भून लीजिए, फिर फिर क्रश करके डालिए। टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कीजिए। अब इसे अच्छी तरह से पकाइए और उसके बाद आप इसमें डाल दीजिए ये चिकन जो हमने भून कर रखा था। अब हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे ताकि चिकन अच्छी तरह से गल जाए। अब चिकन को एक तरफ से पकाने के बाद दूसरी तरफ से पलटा लीजिए और ढक कर इसे मीडियम फ्लेम पर कुछ देर पकने दीजिए ताकि चिकन अच्छी तरह से अंदर तक गल जाए। फिर से इसे ढांकिए और दूसरी तरफ से भी इसे अच्छी तरह से पका लीजिए। अब देखिए चिकन अच्छी तरह से गल गया है, गोश्त ऊपर तक आ गया है बोन के, यानी ये पक गया है। पकने के बाद हम इसमें 10 से 15 काजू का पेस्ट डाल देंगे। यानी 10 से 15 काजू को मैंने पानी में भिगोया, फिर उसका पेस्ट बनाकर डाल दिया। उसके बाद जो हमने कोकोनट मिल्क यानी नारियल का जो दूध बनाया था वो दूध आप इसमें ऐड कीजिए। काजू पेस्ट और नारियल का जो मिल्क था वो हमने इसमें डाल दिया।
उसके बाद दो टेबल स्पून चिली फ्लेक्स, दो टीस्पून चिली फ्लेक्स डाल दीजिए और एक टेबल स्पून तंदूरी चिकन मसाला डाल दीजिए। हमने दो टीस्पून चिली फ्लेक्स डाले, याद रखिए। उसके बाद आप ये सारी चीज़ों को अच्छी तरह से पकने दीजिए। देखिए उसके हम अब डालेंगे बटर। यहाँ हमने दो टेबलस्पून बटर ऐड किया। ये बटर डालना ऑप्शनल है, ऐसे भी ये ग्रेवी विदाउट बटर के भी बहुत टेस्टी लगती है। अब हम इस पर ये चीज़ स्लाइसेस डाल रहे हैं, यानी हमने एक थाई पर एक चीज़ स्लाइस डाला, दूसरी थाई पर दूसरा चीज़ स्लाइस डाला। इस तरह से आप चीज़ स्लाइसेस डालिए और इसे ढक कर कुछ देर पकाइए तो चीज़ स्लाइसेस मेल्ट हो जाएंगे। उसके बाद हम इस पर ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च ऐड करेंगे और बिल्कुल थोड़े से चिली फ्लेक्स ऐड कीजिए और हरा धनिया डालिए। अब देखिए हमारा ये चिकन तैयार हो गया है। अब हम इसे सर्व करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त सा चिकन तैयार है। हमने हरा धनिया डालकर इसे निकाल लिया। अब हम इसे एक प्लेट में यानी सर्व कर रहे हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सा, बहुत ज़बरदस्त सी ग्रेवी है। देखिए किस तरह से चीज़ इस चिकन पर लगा है और बहुत ही शानदार सी ग्रेवी हमने बनाई है। इसे रोटी या चावल के साथ सर्व कीजिए। आई होप कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। आप इसे ज़ीरा राइस के साथ सर्व कर सकते हैं, बघारे चावल के साथ सर्व कर सकते हैं, नान, तंदूरी रोटी किसी के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। इंशाल्लाह फिर मिलती हूँ एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। Thanks for watching. हाँ देखिए ये चिकन कितनी अच्छी तरह से गला है, देखा आपने, बहुत ही जूसी है और बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से गला है। आई होप कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching Sabas best classes.